हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है शानदार, जिंदाबाद, ज़बरदस्त होंगे और SSC GD की तैयारी आपकी बहुत बहुत बेहतरीन चल रही हो, ऐसी उम्मीद करता हूँ। बहुत दिनों बाद SSC GD को लेकर के वीडियो आया है। बाकी कोर्स बहुत अच्छा चल रहा है, आप लोग बहुत अच्छी पढ़ाई भी कर रहे हैं और प्रैक्टिस सेट से जिन लोग कोर्स नहीं खरीद सकते वो भी पढ़ाई कर रहे हैं। तो चूँकि सभी बच्चों का हमें ध्यान देना है, जिनके पास पैसे हैं थोड़े बहुत, वो भी थोड़े बहुत चाहिए हमें, उसमें कोर्स ले लिया है तो वो बहुत अच्छा चलना चाहिए। और जो कोर्स नहीं खरीद सकते हमसे फ्री, तो फ्री वाले बच्चों का भी हमें ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि वो भी सिलेक्शन निकाल करके देते हैं। तो उनके लिए प्रैक्टिस सीरीज बहुत बेहतरीन तरीके से चल रही है यूट्यूब पर। अब बात थी बच्चों कि यूट्यूब वालों बच्चों के लिए या ऐप पे जिन्होंने कोर्स वगैरह लिया उन बच्चों की भी बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी मैथ्स को लेकर के, बहुत सारे बच्चे चिंतित थे। और मैं ये हमेशा कहता आया हूँ कि देखिए, अगर SSC GD में नौकरी लेना है तो मैथ्स सब्जेक्ट को आप इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि ये मार्क्स दिलाने वाला सब्जेक्ट है। जीएस का कभी भरोसा नहीं है, <clears throat> कोई भी विश्वास से नहीं कह सकता, ना कोई टीचर कह सकता है, ना कोई बच्चा कह सकता है कि मैं 20 में से 15 करके आ जाऊंगा। लेकिन मैथ्स ऐसा सब्जेक्ट है जिसका अच्छा होता है वो 20 में से 20 करके आता है, और जो नहीं जानता, जो मैथ्स से बचता है, वो 20 में से डबल जीरो भी करके आता है। तो ये मैथ्स जो है, ये सब्जेक्ट ऐसा है डिफरेंस क्रिएट करने वाला बच्चों में, तो इसलिए मैथ्स को पढ़ना और ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है उन सब बच्चों के लिए जिन्हें सिलेक्शन लेना होता है। ऐसा शायद ही कोई बच्चा होगा कि जो बिना मैथ्स के SSC GD में सेलेक्ट हो गया हो। आप देखो अपने आसपास नज़र घुमा के, अपने साथियों में जो भी लगे हों, क्या ऐसा कोई भी बच्चा उनमें था जिनका मैथ्स वीक था या बिल्कुल नहीं आता था और वो सेलेक्ट हो गया हो? हाँ, ऐसा हो सकता है, मान लीजिए कोई नक्सल एरिया, बॉर्डर एरिया में है या कोई नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स में है, उनकी कट ऑफ डाउन जाती है, क्योंकि यहाँ स्टेट वाइज कट ऑफ लगती है, या साउथ इंडिया में है, वहाँ हो सकता है। लेकिन हिंदी भाषी राज्यों में ऐसा कहीं भी कोई बच्चा नहीं मिलेगा जो मैथ्स के बिना सेलेक्ट हो गया हो, और ना हो सकता है। हिंदी पूरी करनी पड़ेगी, रीजनिंग पूरी करनी पड़ेगी, मैथ्स एटलीस्ट 15-16 क्वेश्चन करने ही पड़ेंगे। और मैं हमेशा कहता हूं कि भाई अगर आप जब भी सीरियस हो गए मैथ्स को लेकर के, थोड़े बहुत ही हो जाओ चाहे, आप 15-16 क्वेश्चन आराम से कर सकते हो SSC GD में। 20 में से 20 करने के लिए बहुत मेहनत चाहिए, मान लिया मैंने, लेकिन 15-16 करना बहुत बड़ी बात नहीं है SSC GD के अंदर।
ठीक है, क्योंकि तीन चार प्रश्न जरूर ऐसे मिलेंगे जो अच्छी पढ़ाई जिसने कर रखी होगी वही उन्हें कर पाएगा, लेकिन पंद्रह सोलह प्रश्न ऐसे होंगे जिन्हें आप बहुत थोड़ी मेहनत में कर सकते हो। तो आपको कभी भी बीस में से बीस के पीछे नहीं भागना, क्योंकि हम बहुत मेहनत करके भी ऐसा हो सकता है कि दो एक प्रश्न हमें तब भी फंसा दें और उनकी वजह से हमारा पूरा टाइम मैनेजमेंट ही बिगड़ जाए, क्योंकि हमें सिर्फ एक घंटा मिलेगा वहां एग्जाम के लिए। अगर कहीं भी आप डिसबैलेंस हुए ना तो टाइम में, तो आपका समय कम पड़ना ही पड़ना है पेपर में। इसलिए आपको अगर कोई प्रश्न मैथ्स में परेशान करे तो आप उसको कभी टाइम मत देना। और मैं हमेशा कहता हूं कि मैथ्स में हम वो क्वेश्चन ज़्यादा टाइम लेता है जो आपसे होता नहीं है, और जो आपसे होता है ना वो क्वेश्चन कभी एग्जाम में आपका टाइम नहीं खाएगा, ये याद रख लेना। अगर किसी क्वेश्चन पे टाइम लग रहा है इट मीन्स वो आपसे होने वाला नहीं है, तो उसके मायाजाल से बाहर निकलो और एक घंटे में maximum to maximum paper attempt करो। अगर पेपर अटेम्प्ट ही पूरा नहीं किया तो सिलेक्शन के चांसेस बहुत कम रह जाएंगे बच्चों। हाँ, आज ऐप में समस्या आ रही है, आज जो है ऐप में कई बार समस्या हो गई है तीन बजे के बाद से, तीन से पहले ठीक चल रहा था, तो लगातार समस्या वो इसलिए कि अटेम्प्ट्स यूपी पुलिस वाले बच्चों ने बहुत ज़्यादा संख्या में कर दिए हैं, ऐप वाले भी परेशान हो गए कि अचानक से लोड कहाँ से आ गया है, है ना। तो सॉरी बच्चों, वो ऐप में टेस्ट की वजह से दिक्कत हो गई है, कल से शायद ये दिक्कत ना आए क्योंकि आज संडे है तो ऐप वाले भी छुट्टी पर होते हैं, तो वहाँ भी एक दो ही लोग मौजूद हैं जो कर नहीं पा रहे हैं इस समस्या को सही, घर से भी नहीं कर पा रहे। तो मंडे कल वो सब ऑफिस आएंगे तो ऐप सही चलेगा, ठीक है। तो हाँ, तीन साढ़े तीन से दिक्कत शुरू हुई है बच्चों ऐप में। चलिए ठीक है, अब मैं आपकी बात करने आया हूं मैथ्स की समस्या पर कि अब मैं इससे आपके लिए क्या नया कर रहा हूं। और मैंने आपसे एक वादा किया था कि भाई मैथ्स की जो SSC GD की मैं आपको बुक दे रहा हूं उसका सॉल्यूशन कराऊंगा। और बच्चे मेरे पीछे लगातार पड़े हुए थे कि सर आपने बोला था। बच्चों एक बार मैंने भी मन बना लिया था कि ठीक है यार, हम मैथ्स की क्लासेस के अंदर जो हम आपको ऐप में पढ़ा रहे हैं उसमें हम ऑलमोस्ट इसी बुक को सॉल्व करा रहे हैं, मैं भी, राहुल तेवतिया सर भी इसी बुक के क्वेश्चंस को ले रहे हैं, बजाय एक दो क्वेश्चन जरूर हम आउटसाइड से डाल देते हैं, अपने पास से बना के डालते हैं, वो बात अलग है, लेकिन ज़्यादातर ये बुक सॉल्व कराई जा रही है। तो हमने सोचा कि ठीक है, अब बुक को सॉल्व कराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ज़्यादातर बच्चों को अब सॉल्व हो रहे होंगे। लेकिन यूट्यूब से बच्चों का प्रेशर था, ऐप वाले बच्चों को भी इवन ये कहते थे कुछ सवाल छूट रहे हैं सर, इसका सॉल्यूशन हर बार आपने कराया है, इस बार क्यों नहीं करा रहे, राहुल सर ने हर बार इसका सॉल्यूशन कराया है। तो फिर मुझे लगा कि ये ज़रूरत है शायद बच्चों की, और बहुत सारे बच्चों ने बुरा भला भी बोलने लगते हैं, बच्चे हैं कोई बात नहीं कि आप लालची हो, आपको इसमें कम व्यूज आएंगे, <laughs> आप पैसे कम कमा पाओगे, इसलिए ऐसा हो रहा है। पर बच्चों कारण वो नहीं था, हमने सोचा कि शायद अब ज़रूरत नहीं है, पर अगर अब लगता है आपको वास्तव में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और आपको इस अगर इससे फ़ायदा हो जाता है तो बिल्कुल अब आप कहोगे कि सर किस सर से करा दें, ये बहुत सारे बच्चे अब इस चीज़ के कमेंट आएंगे। एक बार कमेंट में लिख दो किस सर से मैथ्स का बुक सॉल्यूशन कराना है, आप एक बार लिख दीजिए, मैं उसी से करा दूंगा। एक बार आप लिख दो, जिस सर के ज़्यादा कमेंट आएंगे ना उस उन्हीं सर से आज बुक का सॉल्यूशन होने वाला है। एक बार आप लिख दीजिए ताकि मैं इसको उनको सुपुर्द कर सकूं। ठीक है, तो लगातार, हाँ बहुत सही, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो मैं कमेंट देख रहा हूँ वो राहुल तेवतिया सर नज़र आ रहे हैं, छाए हुए हैं कमेंट्स में। ठीक है, तो भाई मैं उन्हीं से बात करके आया हूं और देख लीजिए, देखो ये जादू है, जिस सर का नाम ज़्यादा होता उस सर का यहाँ नाम फोटो छप जाता है, या ये कह लीजिए कि भाई हमें आपके मन का पहले से ही पता होता है कि आप किससे चाहेंगे, तो हम उन्हीं सर का फोटो ले आए हैं। ठीक है, तो राहुल सर आपको नजर आ रहे हैं, ये आपका नंबर सिस्टम से शुरुआत कर रहे हैं और 10 तारीख से क्लासेस शाम को 7 बजे शुरू हो रही हैं। 10, कौन सी 10? 10 जनवरी से शाम को 7 बजे से, 7 पीएम से 9 पीएम तक 2 घंटा डेली क्लास चलेगी। ये अपने हिसाब से आप देख लेना, यूट्यूब पर फ्री करवा रहा हूं कि बहुत सारे यूट्यूब के बच्चों का भी प्रश्न था कि सर हाँ यूट्यूब से ही करवाइए, बिल्कुल। तो बच्चों 10 जनवरी 7 पीएम से 9 पीएम राहुल तेवतिया सर पूरे जोश से पूरे मन से इस बुक को पढ़ाने आ रहे हैं। बुक का फोटो आपके सामने लग रहा है। हर किसी के पास, मुझे लगता है जो आरडब्ल्यूए से पढ़ रहा है, हर किसी के पास ये SSC GD की मैथ्स की बुक होगी, हर किसी के पास होगी, नहीं तो आपके आसपास की मार्केट में मिल ही जाएगी, ऑनलाइन भी मिल जाएगी। वैसे सबके पास ये बुक है। बच्चों मैं हमेशा एक बात कहता हूं, देखिए अब चाहे देखिए अब आप ये बुक जो है ना 2024 जो SSC GD है उसके लिए भी उतनी बेनिफिशियल होगी, 2025 में जुलाई से घोषित हो ही चुके हैं, उसमें भी यही बुक काम आएगी। तो ऐसा नहीं है कि आपको बार बार बुक बदलनी पड़ेगी। अगर आप किसी वजह से भगवान ना करे कि आपका सिलेक्शन ना हो और आपको दोबारा तैयारी करनी पड़ी तो यही बुक आपको काम कर जाएगी। और इसका सॉल्यूशन एक क्वेश्चन का किस पे पड़ा होगा, यूट्यूब पे पड़ा होगा। और मैं हमेशा कहता हूं भाई एक बुक को 3-4 बार करिए, राहुल सर एक एक क्वेश्चन इसका करवाएंगे। ज्यादातर इसमें जो क्वेश्चंस हैं वो वही हैं जो SSC GD में आए हुए हैं।
2021, 2023, 2019 सारी सालों के, उनको चैप्टर वाइज हमने अरेंज किया हुआ है। उनके सॉल्यूशन अब आपको राहुल सर के मेथड से मिलने वाले हैं। ठीक है, चलिए बहुत सही। और बच्चों अब मुझे उम्मीद है कि आप 10 तारीख को शाम को 7 बजे सिस्टम हैंग करने वाले हो राहुल तेवतिया सर के साथ। ठीक है, नमस्कार, धन्यवाद।